देखिए, एक साल में इस सरकार ने भारत की ग्रोथ स्टोरी को, विकास की कथा को पूरी पटरी पर लाने का प्रयास किया है और उसमें वो यशस्वी रहे हैं। जिस प्रकार से पिछले दस वर्षों में भारत की विकास यात्रा समाप्त हो गई, इस प्रकार का वातावरण तैयार हो रहा था। आज IMF ये कहता है कि 2016 में भारत का ग्रोथ रेट ये दुनिया में सबसे ज्यादा होगा और हम china के आगे चले जाएंगे। इतना ही नहीं, केवल ग्रोथ रेट पर इस सरकार ने एम्फेसिस या स्ट्रेस नहीं दिया, तो उसके साथ साथ सामाजिक न्याय की और social security की, सामाजिक सुरक्षा की जो योजनाएं इस सरकार ने शुरू की है वो बहुत पथदर्शी है। और एक सामान्य व्यक्ति को फिर चाहे वो insurance की योजना हो, चाहे jan dhan की योजना हो, चाहे पेंशन की योजना हो, एक सामान्य व्यक्ति को उसके सीमित संसाधनों में पूरे तरीके से सामाजिक सुरक्षा देने का प्रयास इस सरकार ने किया है। और मैं ऐसा मानता हूं कि स्वतंत्र भारत के इतिहास में इतना बड़ा सामाजिक सुरक्षा का कदम कोई सरकार ने उठा पाई और इसलिए इस सरकार को मैं निश्चित रूप से धन्यवाद देना चाहता हूं। तीसरी चीज, किसानों के लिए इस सरकार ने जिस प्रकार से व्यवस्थाएं खड़ी की है, आज हमारा किसान climate change के कारण कभी बेमौसम बरसात होती है, कभी सूखा पड़ता है और अंग्रेजों के जमाने से 50 प्रतिशत से अधिक नुकसान हुआ तो सरकार नुकसान की मदद करेगी, अन्यथा नहीं करेगी। इस प्रकार का एक बड़ा ही अन्यायपूर्ण कानून जो बना था, आज इस सरकार ने उसको बदला और 33 परसेंट, तैतीस प्रतिशत से ज्यादा नुकसान हुआ तब भी पैसा मिलेगा और जो राशि राहत में मिलने वाली है उस राशि को भी 50 प्रतिशत से सीधा इस सरकार ने बढ़ाया। तो मुझे लगता है चाहे वो किसान हो, चाहे वो सामान्य नागरिक हो, आज देखिए जिस प्रकार से महंगाई पर इस सरकार ने काबू पाया है, पेट्रोल-डिझेल के दाम लगातार घटे हैं, जो हमारी जीवन आवश्यक वस्तुएं हैं उनके दाम घटे हैं और एक प्राइस स्टेबलाइजेशन की प्रोसेस इस सरकार ने शुरू की है। सबसे महत्व की बात यह है कि हमारे किसानों को सुरक्षा देने के लिए, हमारे किसानों के हित को जिस प्रकार से पुरानी सरकार ने एक प्रकार से ग्लोबल कम्युनिटी में गिरवी रख दिया था और जो हमारे अंतर्राष्ट्रीय चर्चाएं हो रही थी व्यापार के ऊपर, उसमें मिनिमम सपोर्ट प्राइस 2016 से किसानों को नहीं देंगे, ये जो यूपीए ने एक प्रकार से वहां पर एग्रीमेंट किया था, उसको तोड़ने का साहस ये मोदी जी की सरकार ने किया और इसीलिए आज हमारे किसानों को सुरक्षितता मिल रही है। कुल मिलाकर कोई भी क्षेत्र हम देखें, चाहे वो स्किल डेवलपमेंट का क्षेत्र हो, रोजगार का क्षेत्र हो, विज्ञान का क्षेत्र हो, तंत्रज्ञान का क्षेत्र हो, और सबसे बड़ी बात, एक साल में भ्रष्टाचार का एक भी आरोप इस सरकार के ऊपर नहीं लग पाया। और इतना ही नहीं तो पारदर्शिता कितनी, जो लोग कहते थे कि 2G में कोई लॉस ही नहीं हुआ, जो लोग कहते थे कि कोयले में कोई बदमाशी नहीं हुई, उन सारे लोगों के मुंह पर एक करारा चाटा एक प्रकार से इस सरकार के निर्णयों से लगा है। और हमने देखा कि जिस प्रकार का कोयले से संबंधित विधेयक इस सरकार ने लाया, आज सरकार की तिजोरी में तीन लाख करोड़ रुपया आ रहा है। यूपीए की सरकार ने जो तीन लाख करोड़ रुपया कुछ धनिकों के जेब में डाल दिया था, जो जनता का पैसा था, इस सरकार ने वो वापस सरकार की तिजोरी में लाया है। 2G में करीब करीब दो लाख करोड़ रुपया आज सरकार को मिल रहा है। तो मुझे लगता है कि एक पारदर्शी, एक गतिमान और भारत को 21वीं सदी का सिरमौर बनाने का जो कार्य हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और उनकी टीम ने किया है, मैं ऐसा मानता हूं ये सचमुच देश हित में कार्य करने वाले ऐसे, ऐसी सरकार हमको मिली है। मैं इस सरकार का बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूं और विश्वास व्यक्त करता हूं कि पांच साल जब इस सरकार को समाप्त होंगे तो भारत ये दुनिया का सिरमौर होगा।